दोस्तों, अगर आपकी नॉइज़ की स्मार्ट वॉच आपके फ़ोन से कनेक्ट नहीं हो रही है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सही करेंगे ताकि आपकी नॉइज़ की जो स्मार्ट वॉच है वो आपके फ़ोन से पेयर हो जाए, कनेक्ट हो जाए, यह इस वीडियो में हम आपको बताएँगे। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले जैसे कि हम यहाँ पे आपको यहाँ पे नॉइज़ फिट ऐप में जाकर के दिखाते हैं, ठीक है। नॉइज़ फिट ऐप में आप जब जा रहे हैं और अपनी डिवाइस को पेयर करने की कोशिश कर रहे हैं तो आपकी डिवाइस का नाम ही आपको नहीं दिखा रहा है। ओके, जैसे यहाँ पे मेरे में तो दिखाई दे रहा है बट आपके में नहीं दिखा रहा है नाम, ना ही यहाँ पे स्कैन करने पर क्यूआर को स्कैन करते हैं फोन से तब भी नहीं आ रहा है डिवाइस का नेम। तो आप करेंगे क्या, क्योंकि डिवाइस का नाम नहीं दिखाएगा तो आप कनेक्ट नहीं कर पाएंगे, कनेक्ट ही कैसे करेंगे, ठीक है। तो इसको आप सही कैसे करेंगे, सबसे पहले आप अपनी डिवाइस मतलब ये जो स्मार्ट वॉच है इसको ले लीजिए और पावर बटन थोड़ी देर दबाए रहिए। थोड़ी देर पावर बटन दबाने के बाद आपको कुछ ऑप्शंस दिखेंगे, तो आप एक बार अपनी इस वॉच को रीबूट कर लीजिए। रीबूट पे क्लिक कर दीजिए। ओके, यहाँ पे जैसे हम आपको दिखा देते हैं, आप सिंपली अपनी वॉच में यहाँ पर रीबूट पर क्लिक करिए, उसके बाद यहाँ पे टिक पे क्लिक कर दीजिए तो ये रीबूट हो जाएगी। उसके बाद आप देखिए आपको नाम दिखाने लगा, आपके में कनेक्ट हो जाती है कि नहीं, नाम दिखाएगा उस पर क्लिक करेंगे कनेक्ट हो जाएगी। बट अगर फिर भी आपको नाम नहीं दिखा रहा है तो आप क्या करिए, आप पहले तो एक चीज ये चेक कर लीजिए कि यहाँ पर प्ले स्टोर में जाकर के आपके में नॉइज फिट ऐप का अपडेटेड वर्जन पड़ा है कि नहीं। अगर अपडेटेड वर्जन नहीं पड़ा है, अपडेट आया हुआ है तो आप इसको अपडेट कर लीजिए, उसके बाद आप ट्राई करिएगा। बट अगर अपडेटेड वर्जन ही पड़ा है या फिर अपडेट आ गया है, अपडेट करने के बाद भी नहीं नाम दिखा रहा है, तो आप क्या करेंगे, आपको एक चीज अपने फोन में देख लेनी है, नीचे की ओर स्क्रॉल करना है और यहाँ पे ब्लूटूथ पर थोड़ी देर टैप करना है। ओके, ब्लूटूथ पर टैप करने के बाद हो सकता है आपने जो है अपनी वॉच को पहले अपने फोन से कनेक्ट करी हो, बाद में आपने रीसेट वगैरह वॉच को किया हो तो दोबारा आपको नाम नहीं दिखा रहा है। ओके, तो आपको अगर यहाँ पे वॉच का नाम दिखा रहा है प्रीवियसली कनेक्टेड में, ठीक है, यहाँ पे मेरे में दिखा नहीं रहा है, बट अगर आपके में दिखा रहा है, जैसे किसी पर भी हम क्लिक कर लेते हैं, जैसे आपको अगर वॉच का नाम दिखा रहा है तो उसके सामने आपको एक सेटिंग्स का आइकन दिखेगा, आपको उस पर क्लिक करना है और यहाँ पे फॉरगेट पे क्लिक करके फॉरगेट डिवाइस कर देना है उसको यहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद आपको वहां पे कनेक्ट करके देखना है, आपको मतलब पेयर करके देखना है कि आपको यहाँ पे नाम दिखा रहा है कि नहीं। अगर फिर भी नाम आपको नहीं दिखा रहा है तो आप क्या करिए, आप अपनी स्मार्ट वॉच को एक बार रीसेट कर दीजिए। ओके, यहाँ पे पावर बटन दबाए रहिए थोड़ी देर, पावर बटन दबाए रहने के बाद आपको रीसेट का ऑप्शन दिखाएगा, इस पे क्लिक करिए। इस पे क्लिक करेंगे तो आपको दिखाएगा all data and settings will be erased, मतलब आपकी जो भी डाटा और सेटिंग्स वगैरह होंगी वो सब चली जाएंगी, ठीक है। तो आपको यहाँ पे दिखा रहा है क्वेश्चन मार्क, फिर भी करना है रीसेट, तो आप यहाँ पे सिंपली टिक पे क्लिक कर दीजिएगा और जैसे ही आप टिक पे क्लिक करेंगे तो आपकी स्मार्ट वॉच जो है वो रीसेट हो जाएगी, ऑटोमेटिकली यहाँ पे बंद हो जाएगी और ऑटोमेटिकली यहाँ पे ऑन भी हो जाएगी। ओके, और उसके बाद आपको देखना है यहाँ पे आपको नाम दिखाने लगा उसका कि नहीं। लेकिन बाई चांस अगर फिर भी नहीं दिखाता है तो आप क्या करिएगा, आप होम कर लीजिएगा और यहाँ पे नॉइज फिट ऐप पर थोड़ी देर टैप करिएगा। ओके, टैप करने के बाद ऐप इन्फो में जाइएगा। ऐप इन्फो में जाने के बाद यहाँ पे करिएगा स्टोरेज एंड कैशे पे क्लिक। यहाँ पे इसका क्लियर कैशे कर दीजिएगा और बैक करके इसको एक बार फोर स्टॉप कर दीजिएगा। और उसके बाद आप ट्राई करिए, आपके में नाम दिखाने लगता है कि नहीं। फिर भी नहीं दिखाता है तो आप क्या करिए, आप अपने फोन को ही एक बार रीस्टार्ट कर लीजिए या फिर रीबूट आप कह लीजिए कर लीजिए, ठीक है। और उसके बाद आपको नाम वहां पर दिखाने लगेगा आपकी स्मार्ट वॉच का, जैसे हम यहाँ पे आपको दिखाते हैं अभी, ठीक है। जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपको नाम यहाँ पे स्मार्ट वॉच का दिखाएगा, आप उस पर क्लिक करिएगा सिंपली। ओके, क्लिक करने के बाद आपको वॉच में भी एक पॉपअप टाइप से दिखाएगा। ओके, यहाँ पे इस टाइप से पेयर विद this device, तो आप टिक पे क्लिक करिएगा। टिक पे क्लिक करेंगे पेयर्ड सक्सेसफुली दिखाएगा। आप स्टार्ट यूजिंग पे क्लिक करिए, आपकी डिवाइस से इससे जो है मतलब आपकी वॉच फोन से कनेक्ट हो जाएगी और आप सिंपली यहाँ पे इसको यूज कर सकते हैं आसानी से। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।